नमस्कार दोस्तों, मैं प्रशांत। दोस्तों आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा, क्योंकि मैं इसमें कुछ इलीगल एक्टिविटीज जो हो रही है उसके बारे में बात करने वाला हूं। दोस्तों मुझे पता है कि मैं बहुत बड़ा यूट्यूबर नहीं हूं या कोई बड़ा सेलिब्रिटी नहीं हूं, फिर भी मेरा आपसे अनुरोध है कि इस वीडियो को अंत तक देखें, क्योंकि ये आपके, मेरे और देश के हित के लिए। ठीक है दोस्तों, तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि भारत में 59 चाइनीज ऐप पूरी तरह बैन कर दिए गए। उन 59 चाइनीज ऐप में सबसे ऊपर जो नाम आता था वो है tiktok का। tiktok एक ऐसा प्लेटफॉर्म था जहां पर बहुत सारे वीडियो शेयर किए जाते थे, देखे जाते थे। दोस्तों tiktok के चाहने वाले भी बहुत थे। tiktok के स्टार्स, उनके चाहने वाले, tiktok के लवर्स काफी दुखी हैं, परेशान हैं, नाराज हैं। क्यों? tiktok के चाहने वाले यहां तक इंडियन गवर्नमेंट के डिसीजन के खिलाफ भी जाने को तैयार है। सर दोस्तों, tiktok एक चाइनीज कंपनी है और हम इंडिया में रहते हैं, तो हमें किसको सपोर्ट करना चाहिए, चाइनीज एप्स को या इंडियन गवर्नमेंट के डिसीजन को? दोस्तों हम इंडिया में रहते हैं तो इंडिया को सपोर्ट करना हमारा पहला कर्तव्य है। मुझे उम्मीद है कि आप इंडियन गवर्नमेंट के डिसीजन को ही सपोर्ट करेंगे। चाइनीज कंपनी tiktok के द्वारा एक इलीगल एक्टिविटीज की जा रही है। वो एक ऐसा लिंक शेयर कर रही है जो Whatsapp और Messanger के थ्रू से उसको शेयर किया जा रहा है, जिस लिंक को अगर आप क्लिक करते हैं तो tiktok डाउनलोड हो जाएगा। किंतु दोस्तों ये इलीगल एक्टिविटीज हमारे लिए, हमारे फोन के लिए खतरा है, क्योंकि हो सकता है कि इस डाउनलोड के जरिए आपके फोन के डाटाज चोरी हो जाए, आपके बैंक डिटेल्स चोरी हो जाए। तो इसलिए इस इलीगल एक्टिविटीज से आप बचें, क्योंकि आपको पता है कि tiktok अभी प्ले स्टोर में अवेलेबल नहीं है। तो चाइनीज कंपनी tiktok ने यह रास्ता निकाला है कि वो आप तक इस लिंक के जरिए आप तक पहुंचे। उन्होंने आपके और हमारी इस कमजोरी का फायदा उठाने की कोशिश की है, तो हमें इससे बचना है। दोस्तों चूंकि आप tiktok के ऑलरेडी बहुत सारे फॉलोअर्स आपके पास हैं, ऑलरेडी tiktok के आप स्टार्स हैं, तो आप दूसरे प्लेटफॉर्म को यूज कीजिए। आप यूट्यूब का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप रोसोपा का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों मैं अपनी बात आप तक पहुंचाने के लिए YouTube का इस्तेमाल करता हूं, जबकि मेरा चैनल नया है और बहुत थोड़े से व्यूज आते हैं, बहुत थोड़े से सब्सक्राइबर हैं, फिर भी मैं कोशिश करता हूं कि मैं YouTube के जरिए आप लोगों तक पहुंच सकूं, आप लोगों तक अपनी इंफॉर्मेशन को शेयर कर सकूं। तो आप क्यों नहीं कर सकते? क्या आपके पास तो ऑलरेडी बहुत सारे फॉलोअर्स हैं, तो वो YouTube में भी आपके साथ शिफ्ट होंगे। इसलिए चाइनीज ऐप की जगह आप अल्टरनेटिव ऐप्स यूज कीजिए। इससे पहले वाले वीडियोस में मैंने आपको अल्टरनेटिव ऐप्स के बारे में बताया था। अगर आपने नहीं देखा है तो आई बटन पे मैं आपको लिंक दे दूंगा, आप जाके देख सकते हैं कि वो अल्टरनेटिव ऐप्स कौन कौन से हैं जिसे आप चाइनीज ऐप के बदले में यूज कर सकते हैं। तब उनका यूज कीजिए। आपको इंडियन गवर्नमेंट के डिसीजन को सपोर्ट करना है दोस्तों। चाइनीज ऐप को पूरी पूरी तरह हमें बैन करना है, पूरी तरह हटाना है, हमें उनको सपोर्ट नहीं करना है, क्योंकि इससे हमारे देश को खतरा था, तभी इस ऐप्स को बंद किया गया है। अगर ऐसा नहीं होता तो वो ऐप चालू रहते। दोस्तों इससे हमें कोई फायदा भी नहीं है। जब हमें कोई फायदा ही नहीं है तो हम वो काम क्यों करें? हम YouTube में अगर वीडियो डालते हैं तो हमें दूसरे तरह के कई फायदे और मिलते हैं, तब उनका यूज कीजिए, उस इलीगल डाउनलोड से आप बचिए। दोस्तों आज का वीडियो मेरा बनाने का उद्देश्य यही है कि मैं आप लोगों को सावधान कर सकूं, आप लोगों को अवेयर कर सकूं कि आप वो इलीगल डाउनलोड से बचें, जिससे आपका फोन का डाटा, आपके बैंक डिटेल्स वगैरह सब सेफ रहे। आप सेफ अल्टरनेटिव ऐप्स यूज कीजिए, जो अदर अल्टरनेटिव ऐप्स हैं उनको यूज कीजिए। ठीक है दोस्तों, उम्मीद है मैं आपको पूरी तरह समझा पाया। अगर आपको कुछ कहना है या आपको कुछ मेरे को बताना है तो आप कमेंट सेक्शन में जाके मुझे बता सकते हैं। दोस्तों चूंकि मेरा चैनल नया है तो इसमें बहुत थोड़े से व्यूज आते हैं, बहुत थोड़े से सब्सक्राइबर हैं, फिर भी मेरी कोशिश ये है कि मैं ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच सकूं, अपनी बात को आप लोगों के साथ शेयर कर सकूं, इसलिए ये मैंने वीडियो आज का बनाया है। ठीक है दोस्तों, उम्मीद है आपको मैं समझा पाया। अगर आपको लगे कि वीडियो सही में इंफॉर्मेटिव है, अगर आपको लगे कि आपकी इस जानकारी को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं तो इसे शेयर जरूर कीजिएगा। उनको भी अवेयर कीजिएगा कि वो इलीगल डाउनलोड से बचें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा, ना पसंद आए तो डिसलाइक कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। ठीक है दोस्तों, आज के वीडियोस में बस इतना ही। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, नए उमंग के साथ। तब तक घर पे रहें, सेफ रहें, खुश रहें। धन्यवाद।